चलिए chicken bhuna Masala बनाते हैं। ये रेसिपी बनाने में मुझे कितना टाइम लगा और हम किचन क्वीन को कौन सी रेसिपी फॉलो करना चाहिए इस बारे में भी बात करते हैं। आधा किलो चिकन को अच्छे से धोकर पानी नितार लिया है। एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नहीं आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक बड़ा चम्मच दही जो बिल्कुल फीका है, खट्टा नहीं है, और थोड़ा सा हरा धनिया और साथ में आधे नींबू का जूस भी डाला है। एक चम्मच काली मिर्च पाउडर घर की कुटी हुई है, एक चम्मच भरकर धनिया ज़ीरे का पाउडर जो पिछले वीडियो में पीस चुकी हूँ वो डालकर देखिए अच्छे से मिक्स करके पाँच दस मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दी हूँ। मिट्टी की हांडी को धो लिया है, कम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए गरम रखूँगी। और इधर तड़के का मसाला बना रही हूँ। तीन से चार सूखी लाल मिर्च ली हैं, दो हरी मिर्च बीच में से चीरा लगा कर ले रही हूँ और थोड़े से तेज़ पत्ते लिए हैं। और अभी देखिए सूखे मसाले ले रही हूँ, एक हरी इलायची चोट लगा कर ले रही हूँ, नहीं तो तेल में उड़ जाएगी, ठप ठिप आवाज़ आएगा। आधे आधे इंच के तीन दालचीनी के टुकड़े ली हूँ जो ज़्यादा पतले हैं, जाड़े वाले नहीं हैं। और चार लवंग ली हूँ, हाथ में छः आए थे तो दो वापस रख दी हूँ। इधर मिट्टी की हांडी भी परफेक्ट गर्म हो गई है। दो पल्ली तेल डाल रही हूँ, मतलब चम्मच, वो तेल वाले चम्मच को पल्ली बोलते हैं। और ये मसाला डालकर ये देखिए हल्का भून ली हूँ और ये चिकन डाल रही हूँ डायरेक्ट मसाले में। अब इसको सुकून से कम फ्लेम पर, हाई फ्लेम पर 80% तक चिकन को भून भून कर ही पकाएंगे। कोशिश करें इसमें पानी ना डालें, मगर नीचे से चिकन लग जाए तो एक दो छोटे निवाले, मतलब दो तीन बड़े टीस्पून उतना पानी, हल्का गुनगुना पानी डालकर आप चिकन को भून सकते हैं। चिकन को भूनने में ही वैसे 10 से 12 मिनट लगते हैं क्योंकि भुना चिकन बना रहे हैं। चलिए उसको कम फ्लेम पर पकने के लिए रखी हूँ और इधर प्याज भर रही हूँ। और थंबनेल में कौन सा फ़ोटो लगाऊँ, मतलब कौन सा पिक्चर लगाऊँ, सोच समझ कर मुझे बीच में वीडियो भी बनाना पड़ता है ना, थोड़ा सा चालाकी सीखना पड़ेगा। मेरे कितने के उतने ही व्यूज़ आ रहे हैं, थोड़ा व्यूज़ को बढ़ाना भी पड़ेगा ना। चलिए अल्लाह खैर करे, अल्लाह की मर्ज़ी में जब होगा ज़रूर वायरल होंगी, एक दिन बिल्कुल वायरल होंगी और आप सब के दिलों पर राज ज़रूर करूँगी। चलिए वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर लें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। यहाँ ये रेसिपी की चीज़ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आती है। ये देखिए, ये प्याज आप जितना चाहें उतना बारीक कट कर सकते हैं क्योंकि प्याज को चिकन के साथ भून भून के गलाना ही है। और इस समय की ये जो रेसिपी है ना, आप दो ही लोग होंगे तो बस इसी में ख़त्म कर देना, प्याज वगैरह कुछ भी नहीं डालना। इतनी सुपर टेस्टी है। देखिए इसमें हल्की ग्रेवी भी है ना, जो लोग कम ग्रेवी खाते हैं उनके लिए तो एकदम परफेक्ट रेसिपी है। चलिए उसके बाद अच्छे से मिक्स करके ये प्याज डाल दी।
ये प्याज डालने के बाद लगभग मुझे 20 से 22 मिनट पकाना पड़ा है। यही चीज़ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई है ये रेसिपी की और मैं बहुत कम बनाती हूँ ऐसी रेसिपी। मैं अक्सर प्याज पीस कर बनाती हूँ देखिए रेसिपी। वो रेसिपी है ना किचन क्वीन को काम बहुत कम लगाती है। नीचे से थोड़ा दाग लगे जैसा महसूस हुआ तो मैं ये देखिए पानी भी गर्म करके डाल रही हूँ। जो मैं प्याज पीस के बनाती हूँ और ये बनाती हूँ, दोनों रेसिपी में अगर मुझे नंबर देने को बोले तो मैं मेरी उस वाली रेसिपी को ही दो चार नंबर ज़्यादा दे दूँगी, क्योंकि उसमें टाइम कम लगा है, मेहनत कम है और दोनों का रिज़ल्ट सेम आया है। सेम चिकन कोरमा भुना हुआ स्पाइसी सुपर टेस्टी बना है। और मेरी ग्रेवी कभी भी टमाटर के बगैर कंप्लीट नहीं होती है, इसलिए मैंने एक टमाटर भी डाला है। आप चाहें तो डालें, ना तो स्किप करें। इधर सिंपल सा एक गिलास चावल का तड़का बनाया है। चावल नए हैं बोलकर मैंने डेढ़ गिलास ही पानी डाला है और इधर टमाटर गल गया है। अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। अब ये पूरा पानी सूखने तक दोबारा पकाना है। तो कितना पकाई बताऊँ क्या मैं आपको? लगभग 45 मिनट पकाया है मैंने इसको। इतना टाइम हम यहाँ लगाएँगे तो किचन क्वीन बर्तन कब धोएँगे, रोटी कब बनाएँगे, बाकी काम कब करेंगे? तो इसलिए मैं ये रेसिपी आपको सजेस्ट नहीं करूँगी। सेम रेसिपी फॉलो कर लीजिए, बस उसमें प्याज पीस के तड़के में डाल दीजिए, सब बराबर सेम टेस्ट आएगा। मसाले यही फॉलो करना। चलिए चावल धोकर तड़के में डाल दी। चावल का तड़का बताती हूँ आपको। तेल गरम किया था एक पल्ली और प्याज डाला, दो हरी मिर्च डाली, थोड़ा सा हरा धनिया डालना था, भूल गई। उसके बाद आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर तड़का बना दिया। डेढ़ गिलास पानी डाला, पानी उबलने के बाद चावल डाला, ऊपर से <laughs> एक चुटकी गरम मसाला भी डाला था और सीटी लगा दी हूँ। और इधर ये चिकन कंप्लीट हो गया है। अभी मुझे थंबनेल के लिए पिक्चर भी निकालना है ना, तो इसलिए देखिए हरे धनिए को ज़्यादा मिक्स नहीं करी हूँ। वो कंप्लीट हो गया। डॉक्टर के पास जाने का टाइम हो गया था। Yusuf को पूछी खाना खाकर जाएंगे या आकर खाएंगे, तो Yusuf बोला अम्मी खा जाकर आकर खाएंगे बोलकर। वैसे मेरा नंबर थर्ड वाला था, मेरे बाद ये सारे बहुत सारे लोग जमा हो गए थे। मैं जल्दी गई थी तो अच्छा हो गया। चलिए हॉस्पिटल से आने के बाद Yusuf को बहुत भूख लग गई, गड़बड़ हो गई क्योंकि थोड़ा सा देर हो गया ना, पूरी डॉक्टर को कहानी सुनाकर फिर दवाई लेने में। तो फिर आने के बाद फटाफट दो रोटियां बनाकर उसको दी। और Yusuf को अकेला भी नहीं खाने का होता है। मैं बोली तू बैठ जा बेटे खाने के लिए और मैं बाद में बैठती हूँ, चार रोटियां हैं डाल कर। बोले तो नहीं ना, दोनों साथ में खाने का ना बोला। फिर बोली तू शुरू कर मैं आ जाती हूँ बोलकर। ये देखिए चिकन ग्रेवी का मसाला और कलर, चिकन तो सुपर सॉफ्ट हुआ था और ये चावल का लुक। सिंपल सी थाली है, देसी थाली बोल सकते हैं, पर आप खाकर एकदम सुकून से मतलब क्या बोलूँ मैं आपको, ऐसे सुकून से दीवार को टेका लगा कर बैठेंगे, क्या सुपर मज़ेदार खाना खाए बाबा बोलेंगे। <laughs> चलिए नरम गरम रोटियाँ भी रखी हूँ और ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया लगा रही हूँ।
बहुत
बहुत अच्छा है।
बहुत ज़्यादा अच्छा।
<laughs> निवाले जरा बड़े लेना, उतने छोटे निवाले। तुझे नहीं जम रहा तो प्लेट में से उसमें डाल ले, बड़ी प्लेट में डाल ले और चुर चार के खा। हम्म। हथेली लगा। उलसी हाँ गुड बॉय।
मुझे पता है ये आप सब ये आप आपने बताया है मम्मी को।
नहीं रे बाबा, मम्मी को, मम्मी पहले से जानती, तुम लोगों के बीच में सपड़ के मम्मी गड़बड़ा गई। फिर उसको प्लेट देखकर आके जल्दी से एक रोटी बना ली और मेरी थाली बना ली और खाना ख़त्म करके बाद में ये बची हुई चार रोटियाँ भी बना ली हूँ। और क्योंकि चिकन का सालन कल भी होगा हम माँ बेटे को तो रोटियाँ कल, आज की रोटियाँ कल खा लेंगे। एडिटिंग वगैरह में थोड़ा रेस्ट वगैरह में टाइम डाल दूँगी, क्योंकि Yusuf उतनी तकरार नहीं करता है, गरम ही रोटी की खा लेता है। मेरा बच्चा प्यारा सा है ना, ज़हीन और पादरी साहब होंगे तो उनको तो गरम गरम रोटी होने का। लेकिन अब ज़हीन भी सुधर गया है, हॉस्टल में ठंडी रोटी खाता है ना तो दे दो अम्मी ठंडी रोटी बोलता है। चलिए इस रोट <laughs> इस रोटी को नहीं जी, इस वीडियो को, ये तो रोटी मेरे लिए बन रही है। इस वीडियो को यहीं ख़त्म करती हूँ। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर लें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें और अपनों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जो चिकन लवर हैं उनके साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।